ज eyeliner स्टी में आपकें पूक्णविक्षाइव जयान वा pedir इसवेडियो में हम जेमेनि रपाइंड सन 아इमान ऐल करते हैं और बात करने और यह एह पेले ऐma डियो के बारे वह olduğ यह वां इसमे पहले आपने हमारी चैनल का सस्क्राइब को घृओ करिए ताकि आपको latest notification मिलती रहे तो packing की बात करें तो इसे pack करने के लिए एक steel type container का use किया गया है और इसकी काफ़ी अच्छी और colorful packing की गई है जेमिनी ओयल की तरफ से और उपर के साइड में आपको जेमिनी Refined Sunflower Oil की branding देखने को मिल जाती है MRP की बात करें तो यहाँ पे इसकी MRP है 2050 लेकिन यह हमें 1360 में मिला है यहाँ पे आपको packing details भी देखने को मिल जाती है जैसे की email ID बारकोड के साथ यहाँ पे आपको manufacturing भी देखने को मिल जाता है इसका manufacturing कार्गिल एंडिया प्राइट लिमिटेड का है और साथ में यहाँ पे देखने को मिल जाती है नेट कॉंटिटी की बात करें तो इसकी नेट कॉंटिटी 15 लिटर्स और आप इसे 9 मन तक यूज कर सकते है इसे आपको ड्राइब लेस पे स्टोर करके रखना है और इसे आपको हीट लाइट से दूर रखना है और यहाँ पे राइट साइड में आपको काफी सारी इंफोर्मेशन दी गई है कारगिल की तरफ से इंग्रिडियन की बात करें तो इसमें एडिवल वेजिटेबल ओइल्स विटेमिन एंटी फोर्मिंग एजेंट और यहाँ पे एक लोगों दिया हुआ है संपूर्न पोशन्स वस्तजीवन और इसके लेट स स्क्यान कर सकते हैं तो यह काफी आच्छी कॉलिटी का ओयल है मार्केट में जो बाकी ओयल आते हैं उसमें हम कुछ खाने की चीज़ें फ्राइ करते हैं तो उस खाने के चीज़ें की स्मेल आती है लेकिन यह काफी आच्छी कॉलिटी का ओयल है इसमें आप कोई भी खाने की चीज़े फ्राइ करते हैं तो उस खाने के चिस से इस ओयल की स्मेल नहीं आएगी एक ब्रैंडेड ओयल है और इसके कॉलिटी बहुत ही बढ़िया है तो आप भी एक बार इस ओयल को जरूर यूज़ करके देखिए तो चलिए अब हम इस कंटेनर को उपन करते हैं इसके उपर कॉपके काड़बोर कवर लागा गया है और इसके उपर यह वाइट कबर की रशी है तो इसे हम कट करते हैं कि आप अएक प्लैस्टिक करके आप लागाई गया है हम ओपन करते हैं अ इसे ऊपन करने के लिए हम इसे ऊपर की तरफ खीचना है तो यहाँ पेक प्लैस्टिक का क्याप दिया हुआ है जिससे हमें ओइल निकलने में आसा नहीं होगी और ओइल लिचे भी नहीं गिरेगा तो ये क्याप का सिस्टम काफी अच्छा है तो चलिए अब हम इस ओईल को निकलते है तो इसके अंदर और एक क्याप दिया गया है हमें इसे उपर की तरफ खिचना है तो ये यलो कलर का ओईल है और इसमें कुछ स्मेल भी नहीं आ रही है ये काफी अच्छी कॉलिटी का ओईल है अब इस जेमेन रिफाइंड सनफलोर ओईल को यूज कीज़े और आपने खाने को और ज़्यादा हिल्दी और स्वादिश्ट बनाईए तो फ्रेंड्स आज कई वीडियो था उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक करें, शेर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को मिलते है आगली वीडियो में एक नए प्रोड़क के साथ